हेलो गाइस, तो इस पार्ट में जिंगतियान और जैंग ने मैरिज कर लिया था। मैरिज सर्टिफिकेट लेने के बाद जिंगतियान उसे 100,000 टिप देता है। ये देखकर जैंग शॉक्ड हो जाती है कि ये एक स्ट्रेंजर को इतना पैसा कैसे दे सकता है। लगता है फादर बनेगा जानकर कुछ ज्यादा ही खुश हो रहा है। और फिर दोनों वहाँ से जा रहे थे तो जिंगतियान उसे स्टेयर से केयरफुली आने के लिए कहता है। जैंग माफी मांगते हुए कहती है कि मुझे इसकी आदत नहीं है, तो वो कहता है तो फिर ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो जब तक तुम्हें आदत नहीं हो जाता। और उसे घर चलने के लिए कहता है तो वो कहती है मुझे वर्क पर जाना है, तुम पहले चले जाओ, मुझे एड्रेस भेज देना, मैं बाद में खुद आ जाऊंगी। तो मना करते हुए कहता है कि अब तुम मेरी वाइफ हो तो तुम्हें पैसों के लिए इतना हार्डवर्क करने की जरूरत नहीं है। जैंग कहती है अगर मैरिज के बाद तुम ऐसे ही मुझे कंट्रोल करोगे तो मुझे डिवोर्स चाहिए। तो बेचारे जिंगतियान को उसकी बात मानना ही पड़ता है और वो उसे घर जल्दी वापस आने के लिए कहता है। उसके जाने के बाद जिंगतियान अपने असिस्टेंट को कहकर उसके पीछे किसी को फॉलो करने के लिए भेजता है। जैंग वहाँ से जा रही थी तभी उसके डैड आ जाते हैं और कहते हैं कि तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मुझे फोर्सफुली करना पड़ रहा है। जैंग सोचती है अभी मैं इनके सामने अपनी स्किल शो नहीं कर सकती, अभी मैं इनके साथ चली जाती हूँ, बाद में कोई ना कोई रास्ता ढूंढ कर वहाँ से भाग जाऊंगी। और फिर उसके डैड उसे फोर्सफुली वहाँ से ले जाते हैं और उसे एंगेजमेंट पार्टी में लेकर आते हैं। तो उसकी स्टेप मॉम उसे डांटती है कि तुम इतना लेट क्यों आई हो, मिसेस जी तुम्हारा कब से वेट कर रही है और ये कैसा ड्रेस पहन कर आई हो। वो कहती है ये सुए की एंगेजमेंट पार्टी है, इसमें मेरा क्या लेना देना। मिसेस जी भी उनसे पूछती है कि तुमने जो पहले लड़की दिखाई थी वो ये तो नहीं है। स्टेप मॉम कहती है सुई अभी बहुत यंग है, ये उसकी एल्डर सिस्टर जैंग है और ये यंग मास्टर के लिए परफेक्ट रहेगी। मिसेस जी उसे देखकर कहती है देखने में तो अच्छी है, बस थोड़ी डिसिप्लिन की कमी है। जैंग कहती है पहले तो ये सुए की मैरिज करवाना चाहते थे और आप सडनली मेरी मैरिज करवाना चाहते हैं। इससे ये क्लियरली पता चलता है कि ये लोग यंग मास्टर के डिसेबल होने का इंसल्ट कर रहे हैं और आपको फूल बना रहे हैं। तो उसकी स्टेप मॉम उसे डांटती है कि क्या नॉनसेंस बातें कर रही हो, और वो मिसेस ची को समझाने लगती है कि हम ऐसा कैसे कर सकते हैं, हमारे लिए तो ची फैमिली से कनेक्ट करना ऑनर की बात है। जैंग कहती है अगर इतनी ही ऑनर की बात है तो आप लोग अपनी प्रीशियस डॉटर की मैरिज इससे क्यों नहीं करवा रहे हैं। डैड कहते हैं वो इसलिए क्योंकि तुम सुए से बेटर हो। गेस्ट भी जैंग के लिए बातें करने लगते हैं कि ये तो कितने लकी है जो ची फैमिली में मैरिज करने को मिल रहा है और इसे तो पता ही नहीं है कि इसके लिए क्या अच्छा है। जैंग मिस्टर ची से कहती है मैं तुमसे मैरिज नहीं कर सकती क्योंकि मैं एक ऐसे पर्सन से मैरिज नहीं करना चाहती जिसे मैं प्यार ही नहीं करती। अगर मैंने तुम्हें ऑफेंड किया होगा तो मुझे माफ कर देना। तो मिसेस ची उस पर चिल्लाने लगती है कि तुम ची फैमिली की इंसल्ट कर रही हो। मिस्टर ची अपने मॉम को रोक रहा था कि अगर वो मैरिज करना नहीं चाहती तो रहने देते हैं, पर वो उसकी बात नहीं मानती और जबरदस्ती एंगेजमेंट पार्टी शुरू करने के लिए कहती है। और कुछ सर्वेंट जैंग को जबरदस्ती ड्रेस चेंज करवाने के लिए लेकर जा रहे थे। तो वो डिसाइड कर लेती है कि वो फाइट करेगी, पर तभी वहाँ पर जिंगतियान आ जाता है और जैंग को प्रोटेक्ट करते हुए कहता है कि किसकी हिम्मत हुई मेरे लोगों को टच करने की। जैंग ये देखकर खुश हो जाती है कि वो उसे किस तरीके से प्रोटेक्ट कर रहा है। जिंगतियान को कोई पहचान नहीं पाता कि वो रिचेस्ट लोगों में से एक है और उसकी इंसल्ट करने लगते हैं कि पता नहीं एक ऑर्डिनरी सी पर्सन आकर ची फैमिली में क्यों ट्रबल क्रिएट कर रहा है जिसकी कोई बैकग्राउंड भी नहीं है। मिसेस ची भी उसकी इंसल्ट करती है और एंगेजमेंट पार्टी शुरू करने के लिए कहती है। तो जिंगतियान उन्हें अपना मैरिज सर्टिफिकेट दिखाकर कहता है कि हम दोनों ने मैरिज कर लिया है। ये देखकर सब शॉक्ड हो जाते हैं और मिसेस ची यू फैमिली पर गुस्सा करती है कि ये सब क्या है। तो वो कहने लगते हैं कि ये सब कुछ झूठ है, इसका तो कोई मेल फ्रेंड भी नहीं है, तो इसका हस्बैंड कहाँ से आ सकता है, ये मैरिज सर्टिफिकेट जरूर फेक ही होगा।
तो मिसेस जी गार्ड को ऑर्डर दे देती है कि वो जिंगतियान को ले जाकर सबक सिखाए ताकि सबको पता चले कि जी फैमिली को फूल बनाने का नतीजा क्या होता है। तो जैंग कहती है, आपकी फैमिली को जो फूल बना रहे हैं वो हम लोग नहीं है, बल्कि यू फैमिली है। और वो बता देती है कि वो ना सिर्फ़ मैरिड है, बल्कि वो प्रेग्नेंट भी है। और इस बारे में यू फैमिली को पता था, फिर भी वो सुबह को छोड़कर मुझे फोर्स कर रहे थे मैरिज के लिए। मैंने इसके लिए मना भी किया था और घर छोड़ दिया था, पर ये लोग मुझे किडनैप करके यहाँ लेकर आए हैं और अपना चोट दिखाते हैं। तो सब लोग बातें करने लगते हैं, ये तो मिस्टर यू की एक्स वाइफ की डॉटर है, क्या वो लोग इसके साथ ऐसा ट्रीट करते हैं? वो लोग कितने हार्टलेस हैं। जिंगतियान को भी जैंग के लिए बुरा लगने लगता है कि उसकी फैमिली कैसी है। यू फैमिली मिसेस जी को एक्सप्लेन करते हैं कि हमें इस सब के बारे में पता नहीं था, हम तो बस उसके अच्छे के बारे में सोच रहे थे। पर वो इस बार बिलीव नहीं करती और उसे थप्पड़ मार देती है और कहती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारे साथ ऐसा करने की? और वो यू फैमिली के साथ जो भी कॉपरेशन था वो सब कुछ कैंसिल कर देती है। जिंगतियान कहता है, इन्होंने मेरी वाइफ को टच करने की कोशिश किया है, इनका फैसला मैं करूंगा। और कहता है, आपका जो जिंगहोंग फार्मास्यूटिकल्स है वो आप जैंग को हैंड ओवर कर दीजिए, वरना मैं आपको इस सिटी से ही गायब कर दूंगा और आप कभी वापस नहीं आ पाओगे। स्टेप मॉम कहती है, हम तुम जैसे पुअर की बात क्यों सुने? तो वो सबको बताता है कि वो इस सिटी के सबसे रिचेस्ट मैन जिंगतियान है। ये जानकर तो डैड का हालत ही खराब हो गया, क्या ये सच में जंग का हस्बैंड है और मैंने उसे किडनैप करने की कोशिश की। मिसेस जी भी उससे माफी मांगते हुए कहती है कि हम तुम्हें रिकॉग्नाइज नहीं कर पाए। तो वो जंग से माफी मांगने के लिए कहता है। तभी मिस्टर ची कहता है, ये सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है, अगर तुम्हें किसी को पनिश करना है तो वो मुझे करो। जंग पूछती है, क्या तुमने अपने लेग का ट्रीटमेंट नहीं करवाया? तो वो बताता है कि कोई भी इसे ठीक नहीं कर पाया, बस मेडिकल डॉक्टर ही इसे ठीक कर सकती है और हम उसे ढूंढ ही नहीं पा रहे हैं कि वो कहाँ है। तो जंग सोचती है, तुम बहुत ही लकी हो, तुम्हारे सामने ही मेडिकल डॉक्टर खड़ी है और कहती है, मैं तुम्हारे लेग का ट्रीटमेंट करूंगी। ये सुनकर मिसेस ची कहती है, क्या तुम सच में इसका पैर ठीक कर सकती हो? वो कहती है, मैं इसका ट्रीटमेंट करूंगी, पर अब से ची फैमिली और यू फैमिली के बीच कोई मैरिज नहीं होगा। तो वो मान जाती है और फिर जंग उसके पैर का ट्रीटमेंट करती है, जिससे उसका पैर थोड़ा थोड़ा ठीक हो जाता है। तो जंग कहती है, तुम तीन महीने के अंदर पूरी तरह से ठीक हो जाओगे। तो वो लोग उसका thank you करने लगते हैं। ये सब देखकर जिंगतियान सोचता है, इसे तो सिर्फ मेडिकल डॉक्टर ही ठीक कर सकता था, तो फिर इसने इतनी इजीली कैसे कर लिया? क्या यही मेडिकल डॉक्टर है? और वो जाते हुए उसे कहता है कि तुम्हारी मेडिकल स्किल तो बहुत ही इम्प्रेसिव है, क्या तुम ही मेडिकल डॉक्टर हो? तो वो कहती है, मैं तुमसे यही पूछने वाली थी कि ये मेडिकल डॉक्टर कौन है, क्या वो बहुत इम्प्रेसिव है? तो वो पूछता है, क्या तुम सच में उसे नहीं जानती? वो बात को बदलते हुए कहती है कि मैं बहुत टायर्ड हो गई हूँ और बहुत भूख भी लगी है, तो क्या हम घर चलें? उसके बाद दोनों जिंगतियान के घर जाते हैं। वो जैसे ही घर जाते हैं, सर्वेंट्स के ग्रीट करने से जंग डर कर जिंगतियान को पकड़ लेती है। सर्वेंट्स ने उनका वेलकम करने के लिए कुछ इस तरीके का प्लान किया था। जिंगतियान कहता है, ये तुम क्या कर रही हो? तो वो उसे छोड़ देती है और कहती है, एटमोस्फियर रोमांटिक हो गया था, इसलिए खुद को कंट्रोल नहीं कर पाई और तुम्हें हग कर लिया। उसके बाद जिंगतियान उसे सारे सर्वेंट से मिलवाता है और उनसे कहता है कि अब से आप लोग इसकी ऑर्डर मानेंगे। और वो असिस्टेंट से कहता है, ये प्रेग्नेंट है, इसलिए एक न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट और एक नर्स का अरेंज करो। और वो एक बॉडीगार्ड को भी हायर करने के लिए कहता है। तो जंग कह रही थी कि मैं खुद का प्रोटेक्ट कर सकती हूँ, इसकी कोई जरूरत नहीं है, पर वो कहाँ सुनने वाला था। और वो एक ड्राइवर का भी अरेंज करने के लिए कहता है, यहाँ तक कि वो एक डिजाइनर को भी बुलाने के लिए कहता है ताकि वो बेबी के लिए नर्सरी बना सके।
जेंग उसे काम डाउन रहने के लिए कहती है और कहती है कि अभी बस फोर ही वीक्स हैं। वो कहता है, आज जो कुछ भी हो तुम उससे एडजस्ट हो चुकी होगी तो चलकर रेस्ट कर लो, कहकर उसे ले जाता है। और फिर वो रूम में रेस्ट करने के लिए छोड़कर वहाँ से चला जाता है। तो जेंग फ्रेश होने चली जाती है। दूसरी साइड असिस्टेंट जिंगतियान को बता रहा था कि ये रूमर्स है कि एजेंट मैंने मैरिज कर लिया है, वो बहुत ही वेल्दी है, तो हो सकता है कि वो बॉयज को टॉय की तरह यूज कर रही हो, तो बॉयज को केयरफुल रहना चाहिए। और वो उसे एडवाइस करता है कि आपको भी केयरफुल रहना चाहिए, वरना आप भी ऐसे स्कैरी वुमेन के जाल में फंस जाएंगे। ये सुनकर वो उस पर गुस्सा करता है कि मैंने उसे तुम्हें ढूंढने के लिए कहा है, गॉसिप करने के लिए नहीं। अगर तुम उसे वन मंथ के अंदर नहीं ढूंढ पाए तो मैं तुम्हारे वन ईयर का बोनस डिडक्ट कर दूंगा। असिस्टेंट कहता है तो फिर ठीक है कर दीजिए, आपने तो एक्सपीरियंस किया है कि वो कितनी रूटलेस है, मैं वन मंथ के अंदर उसे नहीं ढूंढ पाऊंगा। और कहता है मेरे पास एक आइडिया है, एजेंट मैं, मिरेकल डॉक्टर और वो हैकर, लगता है कि वो तीनों कोई कॉपरेशन रिलेशनशिप में है, या फिर हो सकता है कि वो फ्रेंड्स हो। अगर हमने इन दोनों को ढूंढ लिया तो मैं को ढूंढने के लिए भी क्लू मिल जाएगा। जिंगतियान कहता है कि इन लोगों को ढूंढना डिफिकल्ट नहीं है, तुम इन लोगों को ढूंढ लोगे तो वो डिफिकल्ट है कहता है। वो उसे ये कहकर वहां से जाने के लिए कहता है कि मुझे इसके बारे में फिर से सोचना पड़ेगा। और सोचने लगता है कि जेंग ने मिस्टर ची के लक को कैसे ठीक कर दिया, जो कि सिर्फ मिरेकल डॉक्टर कर सकती थी, क्या वो उससे कनेक्टेड है? नेक्स्ट सीन में जेंग को उसके पार्टनर का कॉल आता है और वो कहता है कि ये रूमर्स है, तुमने मैरिज कर लिया है। तो वो बताती है कि ये सच है और मैंने ही ये इन्फॉर्मेशन लीक किया है। तो वो शॉक्ड हो जाता है और चिल्लाकर कहता है कि क्या तुमने मैरिज कर लिया? जेंग कहती है वो पर्सन बुरा नहीं है, इसलिए मैं उसे मिलते ही मैरिज कर लिया। अगर मैं मैरिज नहीं भी करती तो पूरी लाइफ में एजेंट मैं बनकर नहीं रहती। तभी वहाँ पर जिंगतियान आता है, उसे देखकर वो डर के मारे जल्दी से फोन छुपा देती है और सोचने लगती है क्या इसने सब कुछ सुन लिया। वो उसके क्लोज आता है और उसे डांटने लगता है कि तुम शावर लेकर आई हो और अभी तक अपना हेयर ड्राई नहीं किया, तुम्हें कोल्ड हो जाएगा कहकर वो खुद उसकी हेयर ड्राई करने लगता है। जेंग कहती है मैं खुद कर लूंगी और उसे वहाँ से भेज देती है कि तुम जाओ, मैं थोड़ी देर में आती हूँ। उसके जाने के बाद रिलैक्स होती है कि अच्छा हुआ इसने कुछ सुना नहीं। और यहाँ पर ये पार्ट खत्म हो जाता है।